11 तो तुमने बहुत यूज किया होगा, लेकिन अगर तुम अभी इसको यूज करने जाते हो, तो तुमको कुछ इस तरह का error मिलता ही होगा, और तुमने इसके solution पे videos भी देखी होगी, फिर भी काम नहीं बना, शायद 11 Lab अब पूरी तरह से paid हो चुका है, अब इस वीडियो मे मैं तुमको 11 Lab यूज करने का solution तो नहीं बताने वाला हूँ, हाँ, लेकिन अगर तुमने इस वीडियो पर click किया ही है, तो मैं तुम्हारी problem जरूर solve करूँगा, मैं इस वीडियो में तुमको तीन ऐसे AI generator के बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें तुम unlimited voice generate कर सकते हो, उसमे character या की कोई limit नहीं होगी, और इसमें जो दूसरा tool है, वह सबसे best है, क्योंकि तुम उसमें voice के साथ साथ उसका stylish subtitle भी generate कर सकते हो, और वहाँ पे तुमको editing के related बहुत सारे material भी मिल जाएंगे, और last वाले में तुमको एक ऐसी खास trick भी बताऊंगा, वो ज़रूर apply करना, त सबसे पहले sign in पे click करके sign in कर लेना, क्योंकि बिना sign in करे तुम voice generate ही नहीं कर पाओगे, अब sign in करने के बाद यहां से click करके तुमको दिखा दूँ, ये मेरा free plan चल रहा है और मैं इसमें unlimited voice generate कर सकता हूँ, अब यहां पे तुमको दो section मिल जाते हैं, यहां पे तुम अपनी script paste कर सकते हो, और यहां पे click करके सीधा अपनी document file भी upload कर सकते हो, और इस option से तुम multiple voice की story भी create कर पाओगे, अब इस box में अपनी script paste करने के बाद यहां से उसकी voice change कर सकते हो, इस section में तुमको multiple voice और language के option मिल जाते हैं, अब यहां से तुम gender select कर लेना, और यहां से तुम age भी select क कर लेना, लेकिन अगर तुम India select करोगे तो तुमको कोई भी result नहीं दिखेगा, तो उसके लिए तुम system voice पे click कर देना, तुमको इतने सारे Indian character की voice मिल जाएंगी, अब simply यहां से उसको play करके check कर सकते हो, फिर यहां पे click करके select कर लेना, अब यहां पे तुमको voice को slow या fast का भी voice मिल जाएगी, मैं तुमको जल्दी से play करके दिखा देता हूँ, अब download पे click करने के बाद यहां से तुम फिर से voice generate कर पाओगे, अगर तुमने यहां तक देख लिया, तो अगली site में तुमको और मजा आने वाला है, जहां पे voice के साथ साथ उसका subtitle कैसे generate कर सकते हो, वो भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले तुम्हें वीडियो को like करना पड़ेगा और channel को subscribe करना होगा, चले आओ clipchamp पे आजाना, अब यहां पे try for free पे click करके अपना account create कर लेना, तुम चाहो तो browser में भी use कर सकते हो, या फिर यहां से अपने PC में भी install कर सकते हो, अब यहां पे तो एक full editing interface open हो जाएगा, अब यहां पे वैसे तो पूरे वीडियो की editing कर सकते हो, लेकिन मैं सिर्फ voice और subtitle के बारे में बता देता हूँ, तो यहां पे record and create पे click करना है, फिर इस layer को click करोगे, तो यह option visible हो जाएगा, और यहां से voice character भी choose करने के बाद, यहां से तुम voice check कर सक caption language select करने के बाद यहां click करोगे, तो subtitle generate हो जाएगा, अब तुमको play करें, अब किसी भी caption पे click करोगे, तो उसको customize भी कर सकते हो, तो यहां से export वाली button पर click करोगे, तो तुम बिल्कुल free में 1080 पी तक video export कर सकते हो, लेकिन एक problem है, यह एक video clip है, और तुमको AI voice की जरूरत थी तो उसके लिए किसी भी file converter site पे जाके अपनी वीडियो को MP3 में convert कर सकते हो, या फिर subtitle की जरूरत है, तो वीडियो edit करते, time video का blending option screen कर देना, सब टाइटल भी आराम से दिखेगा, अब अगला tool देखने से पहले तुम उसकी voice सुन लो, इस tool से कुछ इस तरह की voice generate कर पाओग अकाउंट create करने के बाद तुमको इतने सारे हिंदी character की voice मिल जाएगी, अगर यहाँ show more पे click करोगे, तो तुमको free character की voice भी मिल जाएगी, अब यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, एक दो word generate होगा, और free वाले से तुम unlimited voice generate कर सकते हो, मान लो तुमने gold वाली voice select किया, और यह तुमने script paste किया, तो यह तुमको बता देगा कितना credit spend होगा, और free वाला select करोगे तो यह तुमको credit spend का नहीं बोलेगा, तो तुम free वाले को select करके unlimited voice generate करते रहो, अगर तुम यह सोच रहे हो कि तुम temp mail या कोई fake mail से दूसरा account create कर लोगे, तो यह जान लो इसमें fake mail use ही नहीं क कर सकते, लेकिन फिर भी मैंने उसका एक solution निकाला है, अब तुमको इस site पे आना है, और यहाँ पे अपनी एक original mail फील कर देना है, अगर तुम mobile का उसे करके video editing सीखना चाहते हो cap cut में, तो मैंने अपने channel पर ये वाली video upload कर रखी है, उसमें मैंने voice editing से लेकर video editing के बारे में A to Z सब कुछ समझा दिया है, video editing से related कुछ भी materials चाहिए, तो आप मेरा telegram पर join कर सकते हो, वहाँ पर आपको मिल जाएगा और आप मेरा hearts app group भी join कर सकते हो, video को जरूर watch कर लेना बहुत काम आएगी, मिलते हैं वहीं